अगर आपके पास कार है और आप कार से ही ट्रावल करना बेहतर समझते हैं तो ये आपके लिए बेहज जरूरी खबर है दरसल में भारत सरकार जल्द ही कार में फ्रेंट एर बैक्स को जरूरी करने वाली है जी आए जानते हैं क्या है पूरी खबर दरसल में परिवहन मंत्राले ने कानून मंत्राले को कुछ समय पहले इस बारे में एक प्रस्ताव फेजा था कि फ्रंट एर बैक के नोटिफिकेशन को मंजूर कर दिया जाए जानकार बताते हैं कि कानून मंत्राले ने ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री के इस प्रस्ताव पर अपनी सहमती दे दी है अब जल्द ही या प्रस्ताव फाइनल होकर सारवजनिक कर दिया जाएगा इस नोटिफिकेशन के मुताबिक सड़क पर दोल रही कारों में इस साल 31 अगस तक एर बैग अनिवारे हो जाएंगे तो वहीं कार के नए मॉडल में यहनियम एक अप्रेल से ही लागू हो जाएगा बताने की अब तक जादतर कार निर्माता कमपनी टॉप मॉडल में ही एर बैग लगा कर देती है हलाकि जादतर कारों में केवल ड्राइवर सीट पर ही एर बैग लगा होता है अफ्रेंट पर बैठने वाली driving के साथ वाली सवारी के लिए भी airbag अनिवारे होगा सरकार के इस फैसले से airbag बनाने वाली company को सबसे ज़़ादा होने वाला है बताने कि भारत में राने मदरास company सबसे बड़ी airbag निर्माता company है इंटरनेशनल कमपनी में बोश भी है जो बड़े पैमाने पर एयर बैग का उत्पादन करती है सरकार के इस फैसले से सबसे जादा फायदा इनी कमपनियों को होने का अनुमान है क्यों जरूरी है एयर बैग? दिरसल में कार में एयर बैग एक्सिडेंट में ड्राइवर और बगल में बैठे पैसेंजर की जान बचाने का काम करता है जैसे ही कार किसी वाहन या अन्य किसी चीट से टकराती है एयर बैग गुबारे की तरह खुल जाते हैं और कार में बैठे लोग कार के डैश बोर्ड या स्टेरिंग से टकरा नहीं पाते और उनकी जान बच जाती है देखा गया है कि अब तक एक्सिडेंट के समय जादतर मौत यात्री का सिर्फ कार के डैश बोर्ड या स्टेरिंग से टकराने की वज़े से ही होती है इसी को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार ये फैसला करने वाली है बता दें कि airbag cotton के बने होते हैं और इन पर सिलिकॉन की coating होती है airbag के अंदर sodium agile gas भरी होती है कैसे करता है काम? दुसर में कार के bumper पर एक sensor लगा होता है जैसे ही कार किसी चीज से टकराती है तो sensor से current airbag system में पहुचता है और airbag के अंदर sodium aside gas भरी होती है current मिलते ही यह gas बनकर गुबारे की तरह फूल जाती है बता दें कि airbags को खुलने के लिए एक सेकंड से भी कम का समय लगता है तो आपकी कार में अगर अभी तक airbags की सुविधा नहीं है तो जल्द ही अपने कार में airbag लगवालें इस वीडियो में फिलाहल इतना ही बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए परते रहिए ललुराम.com अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारे फेस्बुक पेज पर लाइक करें और यूट्यूब फर्स सबस्क्राइब करें शक्रिया